हेलो गाइस, आज हम बात करेंगे Realme C11 और C12 के फ़ॉन्ट स्टाइल चेंजिंग सिस्टम के बारे में। आप लोग में से बहुत लोगों ने एक चीज़ नोटिस किया होगा कि ये जो टॉपिक है, इस टॉपिक पे काफ़ी अच्छा आप लोग का रिस्पॉन्स मिलता है, काफ़ी ज़्यादा व्यूज़ आते हैं इस टॉपिक पे। तो इसमें मैं आप लोग को बता देता हूँ कि भाई ओप्पो, रियलमी और इसके अलावा अदर्स फ़ोन पे ज़्यादा व्यूज़ क्यों नहीं मिलता है। तो मैं आप लोग को बता दूंगा इसकी अदर्स फ़ोन में क्या होता है कि आप लोग डायरेक्टली फ़ोन में डिफ़ॉल्ट में काफ़ी ज़्यादा फ़ॉन्ट यहाँ पे देखने को मिल जाती है। बट अगर हम बात करें ओप्पो या फिर रियलमी की, तो यहाँ पे आप लोग को डिफ़ॉल्ट में फ़ॉन्ट देखने को नहीं मिलती, अलग से आप लोगों को डाउनलोड करना पड़ता है। इसी में बहुत सारे लोगों का डाउट हो जाता है कि भाई फ़ॉन्ट कैसे अप्लाई करेंगे, कैसे इंस्टॉल करेंगे, कैसे चेंज करेंगे। तो आज मैं आप लोग को बताने वाला हूँ एकदम आसान तरीके से कि भाई फ़ॉन्ट को आप लोग किस टाइप से अपने Realme C11 और C12 में चेंज कर पाएंगे। बिना टाइम वेस्ट की वीडियो को स्टार्ट करते हैं। मैं आप लोग को दो तरीका बताने वाला हूँ जिससे आप लोग अपने फ़ोन में जो है फ़ॉन्ट को चेंज कर पाएंगे। फर्स्ट तरीका हो गया, आप लोग सेटिंग ओपन करिए और यहाँ पे डिस्प्ले सेटिंग में क्लिक करना है हमें, और यहाँ पे हमें ऑप्शन मिलता है फ़ॉन्ट का, इस पर क्लिक कर देना है। और यहाँ पे जैसे हम इस पर क्लिक करेंगे हमें जो है थीम स्टोर पे यहाँ पे रिडायरेक्ट कर देता है ये। और यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं कुछ यहाँ पे हमें फ़ॉन्ट वगैरह देखने को मिलती है। अगर हम बात करें इस थीम स्टोर की, तो थीम स्टोर में हमें फ़ॉन्ट तो बहुत सारे देखने को मिलती है, बट इनमें हमें जो है ट्रायल जैसी प्रॉब्लम्स आ जाती है। मतलब कि पाँच मिनट के बाद हमारी फ़ॉन्ट ऑटोमेटिक हट जाती है, तो इस टाइप की प्रॉब्लम्स आ जाती है। बट अगर आप लोग यहाँ पे फ्री फ़ॉन्ट अप्लाई करेंगे, जैसे यहाँ पे कुछ कुछ फ़ॉन्ट जो रहती है वो फ्री वाली रहती है जिसमें आप लोग को अप्लाई का ऑप्शन मिलता है। अगर उस टाइप की फ़ॉन्ट अप्लाई करेंगे अपने फ़ोन में तो आप लोग को पाँच मिनट की ट्रायल प्रॉब्लम यहाँ पे नहीं आएगी, ठीक है ना। जैसे यहाँ पे डिफ़ॉल्ट फ़ॉन्ट इस टाइप से अप्लाई कर सकते, उसी टाइप से आप लोग किसी भी फ़ोन को यहाँ पे अप्लाई कर सकते हो। ओके फ्रेंड, सेकंड तरीका क्या होगा कि आप लोग अलग से थर्ड पार्टी एप्लीकेशंस के माध्यम से जो है फ्री में फ़ॉन्ट, अनलिमिटेड फ़ॉन्ट का लाभ उठा सकते हैं। जैसे कि मैं जब भी फ़ॉन्ट के ऊपर वीडियो बनाता हूँ तो एक एप्लीकेशन हमेशा रिकमेंड करता हूँ जिसका नाम है जेड फ़ॉन्ट। इस एप्लीकेशन को आप लोग जो है गूगल प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लीजिएगा जेड फ़ॉन्ट नाम लिख के, और इसमें आप लोग को अनलिमिटेड फ़ॉन्ट देखने को मिलेगी। सबसे अच्छी बात कि यहाँ पे जो फ़ॉन्ट मिलेगी आप लोग को वो सारी के सारी फ्री में देखने को मिल जाती है। ओके फ्रेंड, तो इन तरीके से आप लोग अपने Realme C11 और C12 में जो है फ़ॉन्ट स्टाइल को चेंज कर पाएंगे। उम्मीद करते हैं आप लोग को वीडियो पसंद आएगी। Jai Mata Di.